Socialist leader Rammanohar Lohia का जन्मदिन हर साल 23 मार्च को मनाया जाता है। उनकी पैदाइश 1910 में फैज़ाबाद में हुई थी। आज़ादी की लड़ाई में उनका बड़ा ही अहम रोल रहा। उन्होंने PhD जर्मनी से की। एक पढ़े लिखे और एक बहुत ही काबिल और एक्टिव वो Socialist Leader थे और कांग्रेस पार्टी के साथ वो जुड़े रहे। और जो कांग्रेस सोशलिस्ट पार्टी जो 1935 के करीब में जब उसकी तश्कील दी गई तो उसके साथ भी Lohia जी का जो रोल था वो बड़ा ही अहम था। 1942 के क्विट इंडिया मूवमेंट में डॉक्टर Rammanohar Lohia अंडरग्राउंड होकर उन्होंने देश की आज़ादी के लिए काम किया। मगर आज़ादी मिलने के वक्त उन्होंने देखा अपनी आंखों से कि जो भी आज़ादी की लड़ाई के दौरान जो भी कांग्रेस के बड़े-बड़े लीडरों ने, कांग्रेस तंजीम ने जो वादे किए थे, उन वादों पे उस ज़माने के ज़्यादातर लीडर जो कांग्रेस पार्टी में थे वो उस पे खरे नहीं उतर रहे थे। ख़ासकर वो Jawaharlal Nehru और उनकी सियासत से वो काफ़ी मायूस हुए। आज़ादी मिलने के साथ-साथ मुल्क के दो टुकड़े भी हो गए। तक़सीम मुल्क ने Rammanohar Lohia को अंदर से हिला दिया और जो भी आज़ादी को लेके और कांग्रेस पार्टी के जो वादे थे उनको लेके वो बहुत दुखी हुए। उन्होंने माना कि कांग्रेस की ये लीडरशिप थक चुकी है। ये जो लीडरशिप है वो मसलहत पसंदी यानी कंप्रोमाइज़ करना, समझौता करने को तैयार है। लड़ने और उसूल पे चलने के बजाय अब वो इक़्तिदार में, सत्ता में बैठना चाहती है। आज़ादी के वक्त डॉक्टर Lohia, दूसरे Socialist Leader जयप्रकाश नारायण, महात्मा गांधी, खान अब्दुल गफ़्फ़ार, मौलाना आज़ाद जैसे ही चंद लीडर ऐसे थे जिनको लगता था कि मुल्क नहीं बंटना चाहिए। लेकिन कांग्रेस की लीडरशिप जिसकी क़यादत Jawaharlal Nehru और सरदार पटेल जैसे बड़े लीडर कर रहे थे, उन्होंने मन ही मन यह बात मान ली थी कि हिंदू मुसलमान झगड़े और फसाद का एक ही हल है कि मुल्क बढ़ जाए, मुल्क की तकसीम हो जाए और इसी रास्ते अमन को हासिल किया जा सकता है और एक नए मजबूत मुल्क की तश्कील दी जा सकती है। लेकिन Lohia ऐसा नहीं समझते थे, गांधी जी भी ऐसा नहीं समझते थे। लेकिन कांग्रेस के अंदर में उस समय जो लॉबी थी वो पार्टीशन के हक में हो गई थी। मुल्क का पार्टीशन हुआ, तकसीम मुल्क हो गया और तकसीम से कुछ पहले और बाद में Lohia फसाद ज़्यादा इलाकों का दौरा कर रहे थे। गांधी जी के साथ वो दीगर मकामात पे गए, लोगों के जहन पे जो भूत सवार था, जो उनके ऊपर सांप्रदायिकता, हिंदू मुसलमान से झगड़ने की जो उन्होंने देखा, उससे वो बहुत मायूस हुए। बारह साल बाद उन्होंने एक किताब लिखी, the guilty man of partition, और इस किताब में उन्होंने पार्टीशन यानी विभाजन के लिए कौन जिम्मेदार है, किसको कसूरवार कहा जाए, इसके बारे में उन्होंने लिखा और बड़ी ही तफसील के साथ उन्होंने अपनी पूरी बातें रखी। उन्होंने मुस्लिम लीग की लीडरशिप को भी मौरिद इल्ज़ाम ठहराया, मगर उनका निशाना कांग्रेस पार्टी की थक चुकी लीडरशिप के भी ऊपर था और वो बार बार कह रहे थे कि वो ऐसा लीडरशिप था जो कंप्रोमाइज़ करने के लिए तैयार था। उन्होंने जनसंघ और उनसे जुड़ी हुई जो हिंदुत्व की जो तंजीमें हैं उनकी भी उन्होंने कलई खोल दी, उनका पूरा भंडाफोड़ किया और कहा कि ये लोग बार बार अपने आप को राष्ट्रवादी और अखंड भारत की बात करते हैं, लेकिन ये लोग मुसलमानों के तईन, अक़लियतों के तईन इनके दिलों में अदावत है, इनके इनके नीयत साफ़ नहीं है। और एक जगह पे उन्होंने तो साफ साफ कह दिया कि जनसंघ और ऐसे लोग जो मुसलमानों के तईन जो सही सोच नहीं रखते हैं, ऐसे लोग जो हैं ये मुल्क की सलामती, यूनिटी के लिए ये ख़तरा है। और उन्होंने कितनी अहम बात कही है जो आज हम सियासत में देखते हैं कि जो भी इंसान, जो भी सियासी पार्टी हिंदुस्तान में मुसलमानों के ख़िलाफ़ बोलती है या सोचती है या मनफी सोच रखती है, वो कहीं ना कहीं जो पड़ोसी मुल्क हैं उनके लिए राह हमवार कर रही है, उनकी तायीद कर रही है, उनके इंटरेस्ट को पूरी कर रही है। क्योंकि जब मुल्क की एक जहती, मुल्क की यूनिटी के ऊपर जब हमला होगा, जब यह कमज़ोर होगा, तो जो बाकी लोग होंगे वो इसका फ़ायदा उठाएंगे। यही इतनी ही बात कह के Lohia जी नहीं रुके, बल्कि Lohia जी आगे कहते हैं कि आज़ादी की लड़ाई के दौरान जो कांग्रेस की लीडरशिप थी उसमें आला ज़ात के लोगों का बोलबाला था और इस लड़ाई में वो लीडरशिप महकूमों को, कमज़ोर तबक़ात को नहीं मिली जैसा मिलना चाहिए था। इस हिंदुस्तान के अंदर में जो अक्सरियत है वो ख़वातीन की हैं, वो दलितों की हैं, वो पासमानदा ज़ात की हैं, वो आदिवासियों की हैं, मगर लीडरशिप में चंद मुट्ठी भर आला ज़ात के लोग बैठे हुए थे। ये लोग पढ़े लिखे लोग थे, पैसे वाले लोग थे, मालदार लोग थे और इन लोगों ने ज़ात पात को नहीं समझा। इन लोगों ने ज़ात पात के ख़िलाफ़ कोई लड़ाई सच्चे मन से नहीं लड़ी और यही वजह है कि हिंदुस्तान की तकसीम इसलिए हुई कि लोगों को जोड़ने के लिए इन लोगों ने बहुत कुछ नहीं किया। सत्ता मिल जाए, इख्तदार मिल जाए, पावर मिल जाए, कुर्सी मिल जाए, इस पे इनका ज़्यादा ध्यान था। इसीलिए वो हिंदू और मुसलमान के मसले पे भी बात करते हैं कि हिंदुस्तान में हिंदू और मुसलमान का जो मसला है वो सिर्फ अच्छी अच्छी बातें कह देने से नहीं होगा, बल्कि जब तक हिंदुओं में और मुसलमानों में मेल जोल, खान पान, शादी ब्याह और दोनों जो फ़िरक़े हैं, दोनों जो कम्युनिटीज़ हैं, जो जब तक वो सही तरीके से तारीख़ को पढ़ेंगी नहीं और सही तरीके से तारीख़ को नहीं समझेंगी और जब तक वो फ़िरका वाराना जो तारीख़ है, जो कम्युनल हिस्ट्री है, उसको जब तक तर्क नहीं करेंगी, जब तक उसको छोड़ेंगी नहीं, तब तक नेशनल सॉलिडारिटी नहीं बन सकती है। यही Lohia जी का कमाल था, क्योंकि उन्होंने मुल्क की एकजहती के लिए काम किया। Lohia जी ने समाज में मौजूद Caste System पे सबसे ज़्यादा हमला किया। Lohia जी खुद एक बनिया ज़ात से आते थे और बनिया ज़ात जो है, मारवाड़ी बनिया ज़ात, वो उनका शुमार जो होता था वो अपर कास्ट में होता था। लेकिन उन्होंने कहा कि हिंदुस्तान की सियासत में अपर कास्ट जो हैं, जो कुछ चंद मुट्ठी भर लोग हैं, जो ब्राह्मण्स हैं, जो बनिया हैं, यही लोग हर तरफ काबिज़ हैं और जो मेजॉरिटी कम्युनिटी है जिसमें ख़वातीन हैं, दलित हैं, आदिवासी हैं, पिछड़े हैं, मुसलमान हैं, अक़लियत हैं, इनको सत्ता से बाहर कर दिया गया है। और इसीलिए डॉक्टर अंबेडकर की तरह वो भी Caste System के बहुत बड़े मुखालिफ थे, पेरियार की तरह वो भी बहुत बड़े डॉक्टर Lohia Caste System के मुखालिफ थे और उन्होंने बड़ी कोशिश की इस मुल्क में अपोजिशन की आवाज़ को बुलंद करने के लिए। उन्होंने बड़ी कोशिश की, उन्होंने पासमानदा ज़ात के लोगों को सियासत में लाने के लिए, उनको आगे बढ़ाने के लिए। और एक जगह तो वो कहते हैं कि जिस तरह से हज़ारों हज़ारों सालों से जो द्विज, जो अपर कास्ट लोगों ने, जो लोअर कास्ट लोगों के साथ जो नाइंसाफ़ी की है, इसलिए अब वक्त आ गया है कि जो लीडरशिप है, जो क़यादत है, वो लोअर कास्ट के हाथ में जानी चाहिए। और एक जगह वो कहते हैं कि अपर कास्ट को कुछ ऐसा काम करना चाहिए, मानो जब खेती हो, जब किसानी हो, तो जो बीज है, जो सीड है, वो महिलाएं, ख़वातीन, दलित, पिछड़े, पासमानदा, महकूम होने चाहिए। यानी लीडरशिप दलितों, पिछड़ों, महकूमों, बहुजनों की होनी चाहिए। और जो अपर कास्ट के लोग हैं उनको खाद की तरह काम करना चाहिए। मिसाल के तौर पर ये कि अपर कास्ट के जो लोग हैं उनको लीडरशिप लोअर कास्ट के लोगों को देनी चाहिए, महकूमों को देनी चाहिए और उन्हें लोअर कास्ट लीडरशिप को आगे बढ़ाने के लिए काम करना चाहिए। कितना बड़ा दिल था डॉक्टर लोहिया का, जो खुद एक बनिया हिंदू फैमिली से आते थे, लेकिन उन्होंने एक वोल्टायर के ट्रेडिशन में जो सही बात थी उसकी उन्होंने निशानदेही की और उन्होंने यह बात बार बार कहा कि Caste System की वजह से हिंदुस्तान कई बार ग़ुलाम बना, Caste System के अंदर में हिंदुस्तान आगे नहीं बढ़ सका, जात पात की वजह से हिंदुस्तान तरक्की नहीं कर पा रहा है, क्योंकि जो मेजॉरिटी कम्युनिटी है उनको आप पीछे कर रहे हैं, उनको हाशिए पे धकेल रहे हैं और जात पात का जो नेटवर्क का इस्तेमाल करके ऊंची जाति के लोग जो हैं वो सारे फ़ायदे, सारे मलाई खा रहे हैं। देखिए, लोहिया जी का इंतकाल 1967 में हो गया। ये सारी बातें लोहिया जी ने उस ज़माने में कह दी थी जब ज़ात पात को लेके सब लोग खामोशी अख्तियार करते थे, चाहे वो फ़िरका परस्त पार्टियां हों, वो तो आला ज़ात के मफाद के लिए हमेशा काम करती हैं, चाहे वो नेहरू जी की कांग्रेस पार्टी है, वो लोग भी पासमानदा को और दलित को चाहते थे कि सिर्फ वोट दें, लेकिन लीडरशिप ऊंची जाति के हाथ में हो। और कम्युनिस्टों ने भी बात तो बहुत अच्छी की, मजदूरों की बात की, किसानों की बात की, लेकिन उनकी पार्टी में भी जो लीडरशिप था वो महकूम को नहीं मिला जितना उनको मिलना चाहिए था। लोहिया जी का यही कमाल है कि लोहिया जी ने पसमानदा, दलितों, पिछड़ों की बात कही। लोहिया जी का कमाल है वो लड़े, लोहिया जी का कमाल है वो जेल गए, लोहिया जी का कमाल है कि उन्होंने इक्वालिटी और इनइक्वालिटी को बड़े ही एक ब्रॉड माइंडेड के तौर पे देखा। उन्होंने इंटरनल इक्वालिटी को भी देखा, उन्होंने एक्सटर्नल इनइक्वालिटी की बात की, उन्होंने ज़ात पात की इनइक्वालिटी की भी बात की और उन्होंने बैनुल अक़वामी यानी इंटरनेशनल लेवल पे इनइक्वालिटी की बात की, उन्होंने सोशलिज्म की भी बात की, उन्होंने तीसरी दुनिया की यूनिटी की बात की और लोकल लेवल पे उन्होंने दलित और पिछड़ों को लीडरशिप देने की भी बात की। ऐसे महान लीडर को जो बार बार जेल गया, जो बार बार सिविल राइट्स के लिए लड़ता रहा, जो बार बार महकूमों को आगे लाने के लिए पूरी कोशिश की, जिसने पूरी ज़िंदगी ज़ात पात के ख़िलाफ़ लड़ाई लड़ी, जिसने समाज में रोशन ख्याली को आगे बढ़ाया, जिसने दकियानूसी के ख़िलाफ़ चोट की, जो एक साइंटिफिक टेम्पर से पूरी तरह से मुतासिर था, ऐसे इंसान को बड़ा बड़ी ही बहुत ही दुख की बात है कि हमारा जो यूनिवर्सिटी है, हमारा जो एकेडमिया है, उसने उसको भुला दिया या उसको उतनी जगह नहीं दी। लेकिन ऐसे महान व्यक्ति, ऐसे महान पुरुष को तारीख़ कभी नहीं भुला सकती है। मैं बहुत खुशकिस्मत हूँ कि मैं Lohia जी के बारे में कुछ पढ़ने का मुझे मौका मिला। और मैं आपको बता दूँ कि Lohia जी को सबसे पहले मुझे मेरे क्लास में मेरे प्रोफेसर, जब मैं JNU में पढ़ता था, प्रोफेसर एम एस एस पांडियान, उन्होंने एक कोर्स में मुझे पढ़ाया था और एम एस एस पांडियान तमिलनाडु से थे और Lohia जी जो थे उनको पढ़ाया और उनको उन्होंने सबल्टर्न यानी वंचितों के एक फ़िलासफ़र के तौर पे उन्होंने पेश किया। मैं Lohia जी की राइटिंग्स को पढ़ता हूँ। आज ज़रूरत है कि Lohia जी को और पढ़ा जाए, Lohia जी को, Lohia जी की बातों पे अमल किया जाए और Lohia जी को खिराज अकीदत पेश किया जाए। सिर्फ गुलपोशी करके नहीं, सिर्फ उन पे माला चढ़ा के नहीं, सिर्फ उनके पोस्टर और तस्वीर लगा के नहीं, बल्कि एक ऐसे समाज की तश्कील करने के लिए जो इक्वालिटी पे हो, जहाँ पे अमीर और गरीब के बीच में खाई ना हो, जहाँ पे सबको डिग्निटी मिले, जहाँ पे कोई नफ़रत के लिए जगह नहीं हो, जहाँ पे अपर कास्ट और लोअर कास्ट के जो भेद हैं वो मिट जाए, जहाँ पे लोग मिल जाएं, जहाँ पे कोई अदावत नहीं हो, जहाँ पे कोई वायलेंस नहीं हो, जहाँ पे रूल जो है और और कानून के डंडे का इस्तेमाल करके लोगों को बोलने और सरकार की तनकीद करने से रोका ना जाए, जहाँ पे सिस्टम कुछ चंद मुट्ठी भर लोगों के बीच में ना हो, बल्कि सबके हाथ में हो, सबकी भलाई हो। आइए हम Lohia जी को खिराज अकीदत पेश करते हैं और हम एक बार फिर से अहद करें कि हम उनकी उनके रास्ते पे उनकी बातों को पढ़ेंगे, समझेंगे और आज के दौर में जो चीज़ें अहम हैं, जो चीज़ें रेलेवेंट हैं, जो चीज़ें मौजू हैं, उस पर हम अमल करेंगे। तो यही मुझे कहना था Lohia जी की यौम पैदाइश के मौके पे। आप लोगों का बहुत बहुत शुक्रिया।